अब आपको दोड़ साहिए सुवागत करतों पर आज मापस आगी है शाओमी 15 सीरीज आज की वीडियो में इंबोक्स करेंगे शाओमी 15 15 प्रो को नेक्स वीडियो में करेंगे यह बड़ा सा मुझे गिफ्ट में मिला मैंने लिया इसका वाइट कलर इसमें चार कलर हैं लाइट वाला चिपसेट मिलता इसमें लाइक्या का सपोर्ट है और 6.36 इंच की कॉंपक्ट साइज का यह फोन है और इसके यह फ्रेम है काफी बढ़िया बना दिया गया है मगर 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 यह फोन में हीटिंग मुझे बहुत मिली जा मैंने बेंचमार्स किया लिए ल सब्सक्राइब करना मत बुलना तो यह हमारा शाओमी 15 15 फिफ्टीन प्रो और एक मुझे मिला है बड़ा सा गिफ्ट बॉक्स तो इन दोनों को रखते हैं साइट पर सबसे बहले गिफ्ट बॉक्स दिखते है चाना में में मुस्ली शाओमी के अगर पहले दिन फोन लेते हो मतब रिबुकिंग कराते हैं तो आपको गिफ्ट जरूर मिलता है तो यहां अपर एक डैरी मिली है शाओमी की देखने में बड़ी अलग रही है लेट सी यहां आपर कार्स कूर्स रख सकते हो ठीक है नॉट बैट मेरे बच्चे ड्रॉइंग कर लेंगा इसमें एक पैन है शाओमी का कोई लोगों नहीं है चलो पैन है और यह TWS मिलते हैं शाओमी एयर SE4 शायद जो यह पर लिखा हुआ है यह नोट बैट और यह शायद इसका कवर है TWS का लट मी ओपन एट वाव यह क्यूट सा है तो यह इस पर गिफ्ट मिला है और लास्ट में यह शायद इंस् होगी है कुछ और होगा हाँ केबल टाइप सी डू यूस्बी नॉट बैट अच्छा गिफ्ट है तो शाओमी 15 प्रोगर्म रखेंगे साइट पेज की अलग से वीडियो बनाएंगे आज करेंगे शाओमी 15 की एन बॉक्सिंग तो मैंने बेस्ट विनेंट लिया है बारा जी बैटरी कॉंपक्ट साइज में बहुत अच्छा है 90 वाट का चार्चर भी आपको मिलता है टाइप सी डू यूस्बी टाइप सी डू टाइप सी ए देनी चाहिए थी फोन को निकालते हैं बाहर और देखते हैं तो फर्स्ट इंप्रेशन में कहूंगा लुक्स काफी सहेम है अच्छा लगा फ्रेम तो उन्हों जिसे वह अटाच कर दिया शायद ओपो फाइंड एक में बीडियो देखी हो तो जो आयर ब्लास्टर थे तो आपका माइक था उन्हों कैमरें बेशिफ्ट कर दी है स्क्रीन के बात करते हैं तो 6.36 इंच की एल्टी गो एमोलेट में बता साथ यह आता है और इसमें शाओमी ड्राइगन ग्लास की प्रोटेक्शन दिये बहुत ही कम है जैसे अब देख सकते हैं चिन कितना चोटा है तो डिस्प्ले काफी प्यारी लग रही है यहां पर तो डिस्प्ले में मैं कूँँगा दस में से दस नंबर है कुछ ब्लोट पर जो चाइना में जो लांच हुआ इस फोन के साथ 12GB RAM 16GB RAM मिलती है LPDF 5X UFS 4.0 और एक टीवी तक स्टोरेज जाती है इन्रोइट 15 मिलता है मैं सबस्ट चार साल का अप्रेट तो यह देंगे रिफ्रेश टेर आपको 120Hz का मिलेगा LTPO डिस्प्ले है और 1.5 की रेजूशन के साथ यह आती है पान सेकिंड की तो लेट सी मैं फेस और इन्रोल करके इसको भी टेस्ट कर लेते हैं तो यह भी काफी क्विक है नॉट सो बाड तो इन चीजों में शॉमी काफी बढ़ी है रहता ही रहता है तो फोन अभी तक तो अच्छा चल रहा है अब चलते हैं बेंचमार्क में स्कूर में की काफी कम देखने को लगर आलमूस्ट बाइस लाग के पास आया और जब मैंने अपना किया था आईक्यू टेस्ट उस ते मिरा उसका स्कूर आलमूस्ट चब्स लाग के पास रहा था और गीग मैंच का भी देख सकते हो 27,50 और 8547 ठीक है मों यह को साइथ जाद लगी सबसे प्यारा मुझे लगा इसके ब्रिजिल और चेन देख सकते हो कितनी प्यारी डिस्प्ले है प्लस अगर आब बात कीज़े तो 6.36 इंच का कॉम्पैक्ट साइस काफी लोगों को पसंद आएगा वहीं डॉल बी विजन मिलता है लोगों को पसंद आएगा और डिस्प्ले में काफी अच्छे आ रहे हैं जैसे अब देख सकते हो तो बढ़ी डिस्प्ले में तो काफी काम किया है शाओमी ने और ड्रैगन स्केल प्रोटेक्शन है तो मैं इतना गरंटी नहीं ले सकता पब जी की बात करते हैं और पब जी द में अल्ट्रा एक्स्रीम मिलता था 120 fps जो बढ़िया था इनको 90 fps तक तो देना बनता था बहुत सपोर्ट मिलता तो 60 fps चोटा सा मैच लगाते हैं और देखते हैं प्रफॉर्मेंस कैसी आती है मैं ट्रिगर के साथ खेलता हूं तो मैंने अपने ब्लैक शार्क के ट्रिगर हुआ और कुछ ज़्यादा ही हीट वह चुका था मरपब जी में प्रफॉर्मेंस थोड़ी बैटर ही हलका हलका लैग मिला मगर नौट सो मच तो यहां भाग रहे हैं भई गोलियां मार रहे हैं जोनों ट्रिगर से लगा गए एक के लगा और मिली केल हमने मैस में बहुत ज् पर्सन घाए चुकी है तो काफि लोगों मुझे मैसेज आते हैं यहाँ पोस्थ किया तो अपने टेस्ट किया है तो बाट में भात ने आप सको अब भी मेरी 20 पर्सन बैटरी रही है इससे पहले मैं सारे टेस्ट कट चुका था तो तो करके मता मैंने पिच्छर्स डाली थी कठे एक तरह से करने का वन्हा मेरा टेस्ट पहले ही हो चुका था तो पपजी की मुझे रेली काफी पसंद आया चोटे स्क्रीन में मुझे जादा मज़ा नहीं आता और डिस्प्ले काफी अच्छी है और परफॉर्मेस भी ठीक गई है लैग नहीं मिला हीट अप नहीं हुआ और ज्यादा अच्छा नाम था यह इलाइट करके थोड़ा कंफ्यूजिंग सा कर दिया है और हम अपनी लिया है शॉटकन अब शॉटकन के साथ किल लेंगे और चुन-चुन के मारेंगे एक बंदों को कोई तो है सामने कोई भी नहीं आ रहा चलो तो अगर आपको और गेम स्रिकमेंड की थी वार जोन काल अफ ड्यूटी को तो आप भी चाहते तो आप मुझे पता देना बहुत जल्दी मारा गेमिंग टेस्ट आएगा इस फोन का तब हम क्लियर आउट कर देंगे तो पब जी काफी हो गया आप इसको बंद करते हैं MVP बने और by skill भी हमें मिले जो क 50 में पता है Samsung JN1 अल्टरावाइड यूज किया गया है रियर क्यामरा में लाइक आगा गया सपोर्ट है तो मेरे सबसे पिछल तची होनी चाहिए वहीं अगर हम फ्रेंट कैमरे की बात की तो 32 मेपिक्सल का फ्रेंट कैमरा मिलता है तो यहां पर आपको जूम कितना मिलेगा अब हम देख लेते हैं तो 60X का आपको डिश्टल जूम मिलेगा और 2X का उप्टिकल जूम मिलता है जो मुझे काफी बढ़िया लगा और प्रेंट में भी आपको 4K 60fps तक option मिलती है जो मेरे साब से काफी बढ़िया है और यह फास्ट शॉर्ट नामसे एक नया में को मिला यह काफी बढ़िया था बाकी आप पिचर्स देख सकते हैं जो मैंने रैंडमली क्लिक की थी वहां पर जो मुझे देखने में काफी अच्छी लगी और कलर्स अच्छे आये हैं सैचुरेशन भी ठीक है और सेचुरेट नहीं लगा तो कैमरा बढ़िया है मैंने वाइबरें जाते हो आइक्यू या वीवो के साथ तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिए न हम इसका क्यामरा कंपैरेजन भी जल्दी से लेके आएंगे आपको कैसी पीचर लगी हो भी बताना और वीडियो बढ़िया लग तो लाइक एंड फॉलो करना मत भूलना तो कुछ डाइनामिक र पिक्सल के में सेंसर के लिया था अल्टावाइड शॉर्ट वन एक्स शॉर्ट और इसके बाद था हमारा 2.6 एक्स का शॉर्ट जो काफी बढ़िया और इंप्रेसिव लगा मुझे फ्रंट कैमरा 32 में पिक्सल का है फिचर देख सकते हो चाइनिस वेडिन में थोड़े गोर 400 एमेच की 90 वार्ट का चारजर भी अच्छा है और फोन हीट बहुत हो रहा था जब मैंने बेंचमार्क्स किया तो अप्टिमाइजेशन के भी जरूरत है पहले नया नया चिपसेट है यह भी बारत है बागी प्राइज थोड़ा मुझे जादा लगा साड़े 4,000 युवान एस पर युवान मुस्ली 4,000 युवान होता तो काफी अच्छा था कुछ आईक्यू ने इसी प्राइज में लॉंच किया गया है तो बागी देखते हैं गलोबली यह दिसमबर यह जनवरी में आएगा तब हम टेस्ट करेंगे गलोबल वर्जन अभी के लिए इतना ही अगर आप कोई टेस्ट या कंपेर्जन चाते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना वीडियो बड़िया लगी तो लाइक करना न्यू है चानल पर तो सब्सक्राइब करना मत भोलना